Hello friends, please like, share and subscribe our channel for more.
Saurabh एक गरीब घर का लड़का था, जबकि नंदिनी अमीर घराने की बेटी थी। दोनों में प्यार हुआ और दोनों ने परिवार वालों की मर्ज़ी के खिलाफ जाकर एक दूसरे से शादी कर ली। दोनों की मुलाकात कॉलेज में हुई थी। सौरभ एक नेक दिल इंसान था, जिसका दिल देखकर नंदिनी को उससे प्यार हो गया।
नंदिनी, समझो मेरी बात को। तुम एक अमीर घर की लड़की हो और मैं ठहरा एक गरीब दर्जी का बेटा। ये समाज क्या कहेगा?
मुझे समाज की बिल्कुल भी परवाह नहीं है सौरभ। नंदिनी ने किसी की भी परवाह नहीं की और सौरभ के साथ जाकर कोर्ट मैरिज कर ली। जब इस बात का पता नंदिनी के पिता धनपत को चला तो वो बहुत गुस्सा हुए।
आखिरकार भागी गई उस गरीब के साथ। मैं भी देखता हूँ कब तक उस गरीब खाने में रह पाएगी।
उसके परिवार में उसके पिता और उसके दो भाई थे। बड़ा भाई और भाभी नंदिनी को पसंद नहीं करते थे क्योंकि उसके पिताजी उस पर खूब पैसा बहाते थे। नंदिनी के भाग जाने से वो दोनों बहुत खुश हुए।
अच्छा ही हुआ जो भाग गई। अब प्रॉपर्टी में से उसको कुछ हिस्सा तो नहीं देना पड़ेगा।
जबकि छोटे भाई सचिन को उसके भाग जाने से बड़ा दुख हुआ। वो नंदिनी को अपनी माँ की तरह प्यार करता था। उधर नंदिनी ब्याह कर ससुराल पहुँची, जहाँ उसकी सास और ससुर ने उसका स्वागत किया। बहू, आओ हमारे गरीब खाने में तुम्हारा स्वागत है। तुम हमारे साथ इस गरीब खाने में रह तो लोगी ना? हाँ माँ जी, और ये गरीब खाना नहीं, मंदिर है, जहाँ आते ही इतना सुख शांति का आभास हो रहा है, वरना मेरे घर के बड़े कमरों में तो बस कलेश ही होता रहता था। नंदिनी ने कुछ ही दिनों में अपने ससुराल वालों का दिल जीत लिया। तीन साल हो गए, लेकिन नंदिनी अपने परिवार वालों से मिल नहीं पाई। उधर उसके पिता उससे ज़्यादा नाराज़ नहीं रह पाए और उसके पिता ने फ़ोन कर उसे मिलने के लिए अपने मायके बुला लिया। अपनी सास से परमिशन लेने के बाद नंदिनी अपने मायके पहुँची।
बेटी, मेरी बच्ची, कैसी है तू?
बिल्कुल ठीक हूँ पापा, आप कैसे हो? आपकी बहुत याद आती थी।
मुझे भी बेटी।
नंदिनी को देखकर उसका छोटा भाई बहुत खुश हुआ, लेकिन उसका बड़ा भाई और भाभी बिल्कुल भी खुश नहीं हुई। हम्म, आ ही गई वो उठा के, गरीब कहीं की।
अरे आएगी कैसे नहीं? इसे प्रॉपर्टी में हिस्सा जो चाहिए। इसे तो पता है इसका पति पूरी उम्र लगा के भी इतने पैसे नहीं कमा सकता।
तभी सेठ ने रोमा से कहा,
बहू, यहाँ खड़ी खड़ी हमारा मुँह क्या देख रही हो? जाओ और मेरी बेटी के खाने का इंतज़ाम करो।
हाँ पापा, मुझे बहुत जोरों की भूख लगी है। उसके भाभी मुँह सड़ाते हुए खाना बनाने चली गई। खाना खाने के बाद नंदिनी अपने कमरे में गई, जहाँ उसने देखा वो कमरा तो कबाड़ खाना बन चुका है। पापा, मेरे जाने के बाद मेरे कमरे का ये क्या हाल कर दिया?
तभी उसकी भाभी कहती है, हाँ तो दूसरे कमरे में जाकर सो जाओ, वैसे भी तुम्हारा ससुराल नहीं है जहाँ एक ही कमरे में सब सो जाए। ये बात सुन नंदिनी को बहुत दुख हुआ और उसे सारी रात नींद नहीं आई। अगले दिन नंदिनी की भाभी ने उससे कहा, देखो ना नंदिनी कितने बर्तन हैं, जरा धो दो प्लीज, आज हमारी मेड छुट्टी पर है और वैसे भी तुम्हें तो बर्तन धोने की आदत होगी ना। नंदिनी बर्तन धोने लग गई और उसकी भाभी आराम से बैठकर टीवी देखने लगी। देखा कैसे नौकरानी बना दिया तुम्हारी बहन को।
लेकिन इससे क्या होगा? जो करना है जल्दी करो, नहीं तो पता चले ये हमेशा के लिए यहीं बस गई।
फिर नंदिनी की भाभी रोमा ने एक प्लान बनाया। उसने अपने ससुर के लॉकर की चाबी चुपके से उठा ली और फिर दोपहर के समय उनकी तिजोरी से सोने के बिस्किट और कुछ कैश निकालकर नंदिनी के बैग में ले जाकर छुपा दिए। कुछ कैश रोमा ने अपने पास भी रख लिया। ये कुछ कैश मैं रख लेती हूँ, वैसे भी सारा इल्जाम तो उस गरीब नंदिनी पर ही जाएगा। फिर रोमा ने जानबूझकर तिजोरी को खुला छोड़ दिया। सेठ धनपत जब वहाँ आए तो तिजोरी को खुला देखकर जोर से चिल्लाने लगे,
अरे मेरी तिजोरी से सोने के बिस्कुट और पैसे कहाँ गए? पूरे बीस लाख कैश था।
पिताजी, इस घर में हम सब अमीर हैं, हमें पैसों की चोरी करने की जरूरत नहीं है। जरूरत तो गरीब घर की आई हुई चोरनी को है। हमें अभी इसके कमरे की तलाशी लेनी होगी। नहीं पापा, भाभी झूठ कह रही है, मैंने कोई चोरी नहीं की है। रोमा नंदिनी का बैग लेकर चेक करने लग जाती है। ये देखो पिताजी, आपकी बेटी ही चोरी नहीं निकली, अपने अमीर मायके से चोरी करके अपने गरीब ससुराल लेकर जा रही थी। लेकिन तभी वहाँ सचिन आता है।
पापा, भाभी झूठ कह रही है और नंदिनी दीदी सच, ये रहा उसका सबूत।
दरअसल रोमा जब चोरी कर रही थी तो सचिन ने अपने फोन के कैमरे में सब रिकॉर्ड कर लिया था। अब सब कुछ दूध का दूध पानी का पानी हो चुका था।
और तो और पापा, भाभी ने तो कुछ कैश खुद के पास भी रख लिया है। तुम तो इस घर में रहने के लायक भी नहीं हो, निकल जाओ मेरे घर से।
मेरे साथ आपका बेटा भी इसमें शामिल है। पिताजी अपने बेटे की खातिर हमें माफ कर दीजिए।
जानता हूँ, निकल जाओ तुम दोनों मेरे घर से। मैं तुम दोनों को अपने घर और जायदाद दोनों से बेदखल करता हूँ।
सेठ धनपत ने दोनों को घर से बेदखल कर दिया। फिर सेठ धनपत ने अपनी बेटी से माफी मांगते हुए उसे और उसके ससुराल वालों को हमेशा के लिए अपने पास रहने के लिए बुला लिया। अब सब खुशी-खुशी साथ में रहने लगे। मेघा की ननद जया की शादी शहर में ही हुई थी, इसलिए जया को जब भी कोई काम होता था तो वो मेघा के पास आ जाती थी। जया स्वभाव से बहुत कंजूस थी। मेघा अपनी कंजूस ननद के स्वभाव को जानती थी। ऐसे ही एक दिन, मेघा, हवा ठंडी चल रही है, मौसम सुहावना है, पैदल ही बाजार तक चल लेते हैं, फालतू के रिक्शे के तीस रुपए लग जाएंगे। मैं तभी जया दीदी के साथ बाहर नहीं जाती हूँ, इतनी कंजूस है कि किसी को एक रुपया भी देखकर राजी ना हो। पर क्या करूँ, एक ही शहर में इनकी शादी हुई है, आए दिन जब भी बाजार जाना हो या फिर कोई काम हो तो मुझे पकड़ लेती हैं और माँ जी भी मुझे इनके साथ भेज देती हैं। देखा, पैदल चलते चलते बाजार पहुंच ही गए, रास्ता भी पता नहीं चला और तीस रुपए रिक्शा के भी बच गए। वैसे तो डॉक्टर भी कहते हैं टहलना सेहत के लिए अच्छा होता है। <laughs> इसी बहाने हम लोगों का टहलना भी हो गया। इतनी दूर पैदल चला कर ले आई हैं गर्मी में और कह रही हैं रास्ते का पता ही नहीं चला, पता नहीं इतना पैसा लेकर कहाँ जाएंगी। अरे किस सोच में पड़ गई मेघा, चल साड़ी की दुकान पर चलते हैं। भैया साड़ी दिखाना जरा। कुछ देर बाद।
बहन जी, पिछले आधे घंटे से मैं आपको साड़ियाँ दिखा रहा हूँ, हैं? पचास साड़ी मैंने खोलकर आपके आगे रख दी है, आपने एक भी पसंद नहीं की है। मेरे और भी ग्राहक खड़े हैं, जल्दी कीजिए जो भी आपको लेनी है।
अरे भैया, जब तक कोई पसंद नहीं आएगी कोई जबरदस्ती थोड़ी खरीद लूंगी। एक तो वैसे ही आप हर साड़ी पर दो तीन सौ रुपए ऊपर ही बता रहे हैं। चल मेघा, हम कहीं और से ले लेंगे। ये भैया तो ठीक से दिखा भी नहीं रहे हैं और इनकी दुकान पर साड़ियां भी कुछ खास नहीं दिखाई दे रही।
लेना वेना कुछ होता नहीं है, फालतू का समय बर्बाद करती हैं। पता नहीं कैसे कैसे ग्राहक आ जाते हैं।
क्या कहा तुमने? चलो ना दीदी, हम कहीं और से देखते हैं। ये दुकानदार ही गलत था, ये जानता नहीं कि मैं कितने पैसे वाली हूँ, इसकी पूरी दुकान खरीद लूं। कोई मैं कंजूस थोड़ी हूँ जो इतना बोल गया। मैं भी तो बाजार खरीदारी करने के लिए ही निकली हूँ। कहाँ फंस गई मैं इन कंजूस के चक्कर में, मेरा आधा दिन खराब कर दिया है इन्होंने। बाजार ले आती हैं, कुछ खरीदना होता नहीं है, दस दुकानों पर और घुमा घुमा कर मेरे पैर दर्द करवा दिए। भूख भी बहुत तेज लग रही है। सामने गोलगप्पे की दुकान दिखाई दे रही है, पूछने में क्या जाता है। वैसे खाएंगी तो ये है नहीं, साफ मना कर देंगी। मैं अकेले ही खा लूंगी या तो। जया दीदी आओ ना, सामने गोलगप्पे वाले का ठेला है, चलकर गोलगप्पे खाते हैं। हाँ, भूख तो मुझे भी लगी है, चल तू मेरे साथ बाजार आई है तो मेरी भी एक शर्त है, गोलगप्पे के पैसे मैं ही दूंगी। ये आज सूरज किधर से निकल आया? ये मुझे बोल रही है कि गोलगप्पे के पैसे ये देंगी। चलो देखती हूँ कितने खिलाती हैं। भैया जरा गोलगप्पे खिलाना। मेघा और जया बाजार में गोलगप्पे खाने लगती हैं। कुछ देर बाद। कितने पैसे हुए भैया?
आ, दोनों की दो दो प्लेटें हो गई हैं, टोटल अस्सी रुपए हो गए आप दोनों के मिलाकर।
भाई तूने गोलगप्पे कम खिलाए हैं और तू कह रहा है कि दो प्लेट हो गई। क्यों मेघा, तूने गिने थे क्या? मैंने तो मुश्किल से तीन ही खाए होंगे, तूने कितने खाए? मैंने गिने नहीं, बस खा लिए थे। मुझे याद है मेरे तीन ही हुए थे। चल अच्छा एक मीठी दही और सौंठ की पापड़ी दे दे भाई।
अरे मेरे पास तो टूटे हुए पैसे नहीं है, पाँच पाँच सौ के ही नोट है। एक काम कर जया, गोलगप्पे वाले को तू दे दे अस्सी रुपए, मैं तुझे घर जाकर दे दूंगी। बेकार में पाँच सौ का नोट खुलवाया तो सारे पैसे खर्च हो जाएंगे। दीदी रिक्शा कर लेते हैं, सामान भी है हाथ में। सोच तो मैं भी यही रही थी मेघा कि रिक्शा पर ही घर चले जाएंगे, पर मुझे रास्ते में दर्जानी से अपना सूट उठाना है, बहुत दिनों का सिलने के लिए दिया हुआ है और उसका घर पतली गली में है। अगर रिक्शा पर गए तो रिक्शा वाला थोड़ी देर बीच में रुकने के फालतू पैसे मांगेगा। एक काम कर, हम पैदल ही धीरे धीरे चलते हैं, अपना सूट भी उठा लूंगी और घर भी पहुंच जाएंगे। मेघा कुछ बोल नहीं सकती थी, आखिर जया उसकी बड़ी ननद थी, उसके आगे वो कैसे बोलती, इसलिए वो चुपचाप घर वापस आ गई। क्या हुआ मेघा, पैरों में दर्द है क्या? माँ, मेघा के पैरों में दर्द मेरे कारण ही हुआ है। रास्ते में मैं सोच रही थी कि रिक्शा कर लेती हूँ, पर कोई रिक्शा ही नहीं मिला, इसलिए मेघा और मैं पैदल ही घर आ गए। शायद इसी वजह से ये थक गई है। नहीं नहीं माँ जी, ऐसी कोई बात नहीं है, आप दोनों बैठो, मैं चाय बना कर लाती हूँ।
क्या हुआ मेधा, शॉपिंग कराई दीदी के साथ? अरे भाई इतना गुस्से में क्यों, क्या हुआ?
वही रोज की कहानी, सचमुच इतनी कंजूसी करती हैं दीदी, इनके साथ बाजार जाओ तो दिमाग खराब हो जाता है।
मेधा, जया दीदी आज से नहीं, बचपन से ही बहुत कंजूस रही हैं। एक बार तो जब हम और मदन चाचा के बच्चे एक साथ रहते थे, एक दिन चाचा जी ने सबको बर्फी का टुकड़ा दिया। हम सब बच्चों ने एक ही बार में पूरा पीस खा लिया और जया दीदी ने उस बर्फी के टुकड़े की गोलियां बनाकर रख ली। पूछने पर बोली, ऐसे बर्फी ज्यादा दिन तक चलेगी।
फिर तो जया दीदी कंजूस नहीं, महा कंजूस है। चलो अब मुझे चाय ले जाने दो, नहीं तो आवाज लगा देंगी अभी तक चाय क्यों नहीं आई। मेघा सबके लिए चाय ले जाती है। तभी जया एक पर्चे पर कुछ लिख रही थी। ये ले, पहले चाय तो पी ले, मेघा ले आई है, बाद में हिसाब लिखती रहना। माँ थोड़ी देर रुको, एक हफ्ता ही बचा है कंचन की सगाई को, अभी आकर बोलेगी कि कुछ इंतजाम नहीं हुए। जया दीदी, लगता है आप मेरी ही बात कर रही हो, मुझे पता है आपने आज भी कुछ नहीं खरीदा होगा, खाली दुकानें घूम कर ही घर वापस आ गई होगी। इतनी कंजूसी क्यों करती हो दीदी? ये देखो, मैं अपनी सहेली प्रीति के साथ जाकर अपनी सगाई की ज्वेलरी खरीद लाई हूँ। कर दिया ना फालतू खर्चा। मैं तुझे ऐसी दुकान पर लेकर चलती जहाँ पर कम दामों में अच्छी चीज मिल जाती, पर तू मेरी सुनती कहाँ है? तुझे तो लगता है मैं तुझे अच्छी चीज नहीं खरीद कर दूंगी। छोड़ न जया, कोई बात नहीं, उसकी शादी है, अपनी पसंद की चीजें खरीद भी लाएगी तो कुछ नहीं होता। अपने दिमाग को ठंडा रख। माँ, मेहमानों को देने के लिए जो कपड़े खरीदने हैं, मैंने तुम्हें बताया था, एक दुकान पर बहुत सही दाम पर मिल जाते हैं। मैं कल ही मेघा को ले जाकर खरीद लाऊंगी। अब ये कल फिर मेरा ही दिमाग पकाएंगी, पता नहीं कितनी कंजूस है, दुकानदार का भी दिमाग खराब करेंगी और मेरा भी।
तुम सब नहीं जानती, मेरी जया बेटी कितनी सयानी है। भले ही ये कंजूसी करती है, पर आगे की भी सोचती है। मेधा बहू, मेरी चाय मेरे कमरे में ही भिजवा देना। क्या हुआ पापा? आप बाज़ार से आकर सीधा अपने कमरे में आ गए? किशोरी अंकल जी से कुछ बात हुई आपकी? उनकी बेटी की शादी के वक्त मैंने उनकी बहुत सहायता की थी, पर हर कोई हमारे जैसा नहीं होता बेटे। वही सौ बहाने कर दिए कि बेटी के बच्चा होने वाला है, उसके घर भी खर्चा हो जाएगा। देने लेने में तो लगभग मुझे ऐसा ही लग रहा है कि वो मदद नहीं कर पाएँगे। हमें खुद ही कंचन की शादी में जैसे तैसे खर्चा करना ही होगा। आप परेशान मत होइए, सब ठीक हो जाएगा। क्या हुआ? तूने बैंक वालों से लोन लेने की बात की? पापा बात तो की है, पर अभी तक कोई जवाब नहीं आया है। देखता हूँ, कल एक बार फिर से बैंक जाऊँगा।
सुदर्शन को उम्मीद थी कि उनका मित्र किशोरी उनकी सहायता करेगा, पर वो अपनी ज़ुबान से मुकर गया। इसी चिंता में सुदर्शन रात भर सो नहीं पाता। अचानक,
कमला, सीने में बहुत तेज दर्द उठ रहा है। मुझे लगता है डॉक्टर के पास।
राजेश बेटा, मेघा बहू, तुम्हारे पिताजी के सीने में बहुत दर्द हो रहा है, उन्हें अस्पताल ले जाना होगा। सब लोग सुदर्शन को अस्पताल लेकर पहुँचते हैं। जया भी अपने घर से सीधा वहीं पहुँचती है। माँ जी, आप चिंता मत करो, पापा ठीक हो जाएँगे, उन्हें कुछ नहीं होगा।
डॉक्टर, अब पापा कैसे हैं? देखिए, सुदर्शन जी को हार्ट अटैक आया है। हमें जल्दी ही इनकी हार्ट सर्जरी करनी पड़ेगी। आप रिसेप्शन पर पैसे जमा करवा दीजिए। इतने पैसे कहाँ से लाऊँगा? कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
राजेश, क्या हुआ? मेरे भाई चिंता में क्यों पड़ गया? मुझे पता है कंचन की शादी के खर्च के लिए भी तेरे जुड़े पैसे लग गए हैं, तो बिल्कुल चिंता मत कर, मैं हूं ना। ये ले मेरा कार्ड।
जया दीदी, आप अपना कार्ड दे रहे हो?
तो क्या मैं इस घर की बेटी नहीं हूँ? तुम दोनों से बड़ी हूँ, इसलिए ये मेरा फ़र्ज़ है। इस वक्त पापा की हार्ट सर्जरी ज़रूरी है। जया का व्यवहार देखकर सबकी आँखों में आँसू आ गए थे। दीदी, हम आपको समझ ही नहीं पाए। हमारी आज की बचत ही कल हमारे या परिवार के काम आएगी। ये आपसे बढ़कर कोई नहीं बता सकता। ये महँगे ब्रांडेड कपड़े, पॉकेट में दो दो फ़ोन, महँगी खरीदारी हमारे दुख में काम नहीं आएगी। नहीं, जिस समाज को दिखाने के लिए हम ये सब कुछ करते हैं वो काम आएगा। सिर्फ़ काम आएगा तो ये जुड़ा हुआ पैसा।
जया एक समझदार बेटी ही नहीं, एक समझदार पत्नी भी है। I am proud of you Jaya.
और फिर कहीं ना कहीं जया की कंजूसी समझदारी साबित होती है। कुछ दिनों बाद सुदर्शन की तबीयत ठीक हो जाती है और कंचन की शादी भी बहुत धूमधाम से हो जाती है। मेघा ये जान गई थी कि उसकी बड़ी ननद जया भले ही कंजूस थी, पर उसके कंजूस व्यक्तित्व में कहीं ना कहीं एक अच्छा इंसान भी छुपा हुआ था।